हेलो हाय दोस्तों, मैं Bajrang और आप देख रहे हैं Shivam AC YouTube channel. Vitamin से संबंधित हम कुछ प्रश्न, महत्वपूर्ण जो प्रश्न है वो करते हैं। विटामिन से संबंधित हमने फैक्ट जान लिए थे, तो बिना समय देवी, बिना समय गवाए हुए आज का पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। किस विटामिन की कमी से जनन क्षमता में कमी आती है, यानी कौन सी ऐसी विटामिन है जिसमें जनन क्षमता में कमी आती है? ये क्वेश्चन करवाया हुआ है कि ऐसी कौन सी विटामिन है जिसकी कमी से जनन क्षमता में कमी आ जाती है। पहला ऑप्शन विटामिन सी, दूसरा विटामिन ई, तीसरा विटामिन डी, चौथा विटामिन के। तो दोस्तों बताइए इसमें कौन सा होगा? अगर फैक्ट फैक्ट अच्छी तरह से हमें ध्यान है तो आप बता सकते हैं। तो इसमें है विटामिन ई, विटामिन ई। दूसरा क्वेश्चन, भोजन का अनिवार्य अवयव है। हमने संतुलित भोजन में कार्बोहाइड्रेट, विटामिन और प्रोटीन के बारे में पढ़ा था, तो आप इसमें ये बताइए कि भोजन का अनिवार्य अवयव कौन सा है, यानी कौन सा यौगिक है जो अनिवार्य है। पहला ऑप्शन ग्लूकोज, दूसरा प्रोटीन, तीसरा स्टार्च, चौथा कार्बो कार्बोहाइड्रेट, सॉरी कार्बोहाइड्रेट कौन सा है इसमें तो बताइए। तो इसमें है कार्बोहाइड्रेट अनिवार्य, यानी कार्बोहाइड्रेट हमें तुरंत ऊर्जा प्रदान करता है। ग्लूकोज एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है। तीसरा क्वेश्चन, शरीर में ऊतकों का निर्माण किससे होता है? यानी शरीर में ऊतकों का निर्माण किससे होता है? तो प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा या विटामिन, ये सभी हमने फैक्ट जाने थे कि कौन से किस चीज़ का यानी किस भोज्य पदार्थ का क्या कार्य है। तो इसमें पहला ऑप्शन है प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट या विटामिन। तो दोस्तों बताइए कि शरीर में ऊतकों का निर्माण किससे होता है? ऊतकों का निर्माण यानी ऐसा इसमें कौन सा भोज्य अवयव है जो कोशिकाओं के मरम्मत करता है, शरीर की मरम्मत करता है? तो ऐसा कौन सा संतुलित भोजन बताया था? तो इसमें है प्रोटीन। फिर है विटामिन ए उपलब्ध है, यानी विटामिन ए क्वेश्चन हमारा था कि विटामिन ए उपलब्ध है, यानी विटामिन ए किस स्रोत में उपलब्ध है? तो पहला आलू, टमाटर, गाजर, पालक। तो दोस्तों बताइए इसमें कौन सा है? इसमें है गाजर, यानी जो विटामिन विटामिन जो ए होती है वो ए किसमें होती है? एक तो मैंने स्रोत बताया था गाजर, और दूसरा स्रोत क्या बताया था, यानी golden rice, golden golden rice सुनहरा चावल में। ये दोनों अच्छे स्रोत कई बार पूछे जाते हैं, या ये भी दे सकता है क्वेश्चन में कि गोल्डन राइस में कौन सी विटामिन है, तो कौन सी करेंगे, विटामिन ए का संश्लेषण किया गया है। नंबर पाँच, दांतों से खून का गिरना किस विटामिन की कमी से होता है? यानी ऐसी कौन सी विटामिन है जिसमें दांतों से खून आते हैं, और वह है एक हमने रोग पढ़ा था कि वह है रोग कौन सा होता है, स्कर्वी। तो स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? स्कर्वी रोग।
Vitamin A, vitamin B, vitamin C या विटामिन डी। तो दोस्तों बताइए इसका सही आंसर क्या है? विटामिन सी। स्कर्वी रोग, इसे नाविक भी रोग कहते हैं। नाविक रोग क्यों कहते हैं? सबसे पहले नाविकों में ये रोग खोजा गया था। किसी सब्जी से प्राप्त न होने वाला विटामिन, यानी किसी सब्जी से प्राप्त न होने वाला विटामिन कौन सा है? तो इसमें दिए गए चार ऑप्शन में से बताइए कि ऐसा कौन सा विटामिन है जो प्राणी भोज्य पदार्थ में है लेकिन वनस्पति, क्योंकि सब्जी क्या है एक प्रकार की, सब्जी एक प्रकार की वनस्पति है। तो ये भी फैक्ट हमने जाना था विटामिन वाले से संबंधित। तो दोस्तों बताइए इसमें कौन सा होगा? Vitamin B one, vitamin C, vitamin D या विटामिन ई। यानी कौन सा ऐसा भोज्य पदार्थ है जिससे विटामिन ए, सॉरी, ऐसा कौन सी विटामिन है जो केवल वनस्पति से प्राप्त होती हैं और वनस्पति से नहीं। यानी इसमें अगर देखें तो कौन सा पूछा है कि वनस्पति से प्राप्त न होने वाली विटामिन पूछा है आपसे, तो वनस्पति से प्राप्त न होने वाली विटामिन कौन सी है दोस्तों बताइए, इसका सही आंसर दे सकते हैं आप। यानी तीन ऐसी विटामिन है जो वनस्पति से प्राप्त होती हैं और एक ऐसी वनस विटामिन है जो वनस्पति से नहीं प्राप्त हो सकती। तो इसमें आंसर हो जाएगा विटामिन डी, क्योंकि मैंने बताया था विटामिन बी बारह और विटामिन डी ये यानी ऐसी हैं जो वनस्पति से भोज्य पर, भोज्य पदार्थों से प्राप्त नहीं होती, केवल प्राणी भोज्य पदार्थों से ही प्राप्त होती है, यानी प्राणी भोज्य पदार्थों से ही ये हमें क्या प्राप्त होती हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप क्वेश्चन करते करते लाइक करना भूल जाते हैं तो लाइक का क्लिक तुरंत दबा दें इसमें। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन, निम्नलिखित में से अन्य से ती, अन्य तीन से भिन्न है। यानी अगर देखें तो इसमें पूछा है कि अन्य तीन से भिन्न कौन सा है, तो ये हमने कार्बोहाइड्रेट में पढ़ा था मोनोसेकेराइड, डाइसेकेराइड और पॉलीसेकेराइड शर्करा में से। तो अगर देखें तो सुक्रोज किस प्रकार का है, डाइसेकेराइड है, लैक्टोज डाइसेकेराइड है, माल्टोज डाइसेकेराइड है, यानी अन्य भिन्न से। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका ग्लैक्टोज, यानी ग्लैक्टोज एक क्या है, मोनोसेकेराइड शर्करा होती है। हमने पढ़ा था कि मोनोसेकेराइड, ठीक है, डाइसेकेराइड और पॉलीसेकेराइड। तो ये अच्छी तरह से आप तीनों प्रकार के जो शर्कराएँ हैं वर्गीकरण में वो वापस देख लें, क्योंकि इस प्रकार विभिन्नता से क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये हो गया। नेक्स्ट आठ, आठवां क्वेश्चन, किस विटामिन को हार्मोन भी कहते हैं, यानी ऐसी कौन सी विटामिन है जो हार्मोन युक्त होती है। ये मैंने भी क्वेश्चन भी फैक्ट में हमने समझे थे। तो बताइए कि दोस्तों कोई कौन सी विटामिन है जो हार्मोन युक्त विटामिन होती है। Vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D.
अर्गेस्ट्रोल हार्मोन बताया हुआ है कि अर्गेस्ट्रोल हार्मोन हमारी त्वचा से स्रावित करने वाली जो ग्रंथि है वो ग्रंथि कौन सी, सॉरी विटामिन है, वो विटामिन कौन सी है? विटामिन डी, विटामिन डी, ठीक है। यानी हार्मोन युक्त, ये क्वेश्चन ऐसे पूछा जा सकता है कि कौन सी विटामिन हार्मोन युक्त है, तो भी आंसर हमारा क्या रहेगा? विटामिन डी। फिर दूसरा अगर यहाँ देखें कि विटामिन डी को क्या कहते हैं, तो सन विटामिन भी कहा जाता है विटामिन डी, और प्राणी भोज्य पदार्थ से प्राप्त होने वाली भी विटामिन डी होती है। नेक्स्ट, विटामिन्स का मुख्य कार्य, दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जा सकता है कि विटामिनों का मुख्य कार्य क्या है। तो विटामिन का मुख्य कार्य क्या है? भोजन के उत्प्रेरक के रूप में, भोजन के उत्सर्जन में, भोजन के अवशोषण में, भोजन के पाचन में। तो दोस्तों बताइए इसका आंसर आप दे सकते हैं, क्योंकि मैंने विटामिन्स के कार्य बताए थे कि विटामिन्स किस में सहायक होती हैं, उपापचय क्रिया में सहायक होती हैं। और उपापचय क्रिया से संबंधित यहाँ कौन सा फैक्ट चुनेंगे, तो उपापचय क्रिया से संबंधित तो दोस्तों कौन सी है इसमें? देखो भोजन के पाचन, भोजन के अवशोषण, उत्सर्जन है क्या, यानी भोजन के उत्प्रेरक के रूप में, क्योंकि उपापचय क्रियाओं में क्या है, उत्प्रेरक के रूप में ये सहायक होती हैं। नेक्स्ट और आज का लास्ट क्वेश्चन, शहद का प्रमुख घटक है, यानी अगर देखें कि शहद में प्रमुख रूप से कौन सी कार्बोहाइड्रेट शर्करा होती है, तो कौन सी कार्बोहाइड्रेट यानी प्रमुख घटक, ग्लूकोज, सुक्रोज, माल्टोज या फ्रक्टोज, जिसे शहद की शर्करा भी कहते हैं, यानी शहद की शर्करा भी कहा जाता है। क्वेश्चन इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है। तो दोस्तों बताइए कि कौन सा है शहद का प्रमुख घटक, ग्लूकोज, सुक्रोज, माल्टोज या फ्रक्टोज। तो इसका सही आंसर है फ्रक्टोज, फ्रक्टोज इसका सही आंसर है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, अगर पर्सन आपको अच्छे लगे हों तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलो मिलते हैं अगले वीडियो।